हुआ तो हम पहुच गया है मीथा घगाली में और मेरे सामने मेरे प्लेट कि मने थाली मंगाई हूँ है हो है मतन की तो इसमें मैं दिखाऊंगा आपको सब्सक्राइब很好 हाई दोस्तों तो आज हम जा रहे हैं मीथो ठकाली रेस्टोरेंट में और मीथो ठकाली का मतलब होता है दोस्तों चलते हैं मीथो ठकाली यह एक नैपाली बेस्ट रेस्टोरेंट है और यहां पर आपको नैपाली फूड मिलेगा और किस तो आपको दिखाता हूं तो बने रह तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट और लाइक जरूर करें जाने जाने जाएंगे इसके वाइफोन में और काफी अच्छीतों से बनाया हुआ यह कि अठना जयन क्यों से बनाया हुएंगे इस को स्पीर ना फिल को बचाइब तो जो मैंने भी मंगाया था आलू सेद को वह है यह आइटम तो मैंने यहां पर दुसरा मंगाया वह है चिकन सेद को वह है यह कि अब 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 ले आई आ अब इस चीकन या मतन अच थेख तो मैंने मगारी थी अपने ले मतन धाली और इसमें पापाड चावल और चटनी बगएरा खापी है तो मैं सब्सक्राइश करके बताता हूं कि यह कैसा है और हमारी बाकी थालियां भी आ गई है चिकन वाली यहां पर देखेंगे हैं और यह वैजी होगी ना ठीक पानी की बुतल ले आना आप तो चिकन थाली में पापाड चिकन सब्जी यह कौन राई है और यह वैज में सिंपल पनीर लो बताता है इसको टेश्ट करके कि कैसा यहां का खाना हम चावल वगरा बागा सकते हैं बार मैं और अभी लेता हूं इस खाने का अनंद तो डिफरेंस यह है कि आप यहां पर यहां पर यूर य来स वाली थाली मगा सकते हो या फिर रोटी वाली तो ओप्सन आपके पास है तो हम पाँच गया में में अधाली में और मेरे सामने है मेरे प्लेट जो मैंने थाली मंगाई ही है वो है मतन की तो इसमें में दिखाऊंगा आपको किया क्या है आपकर एक तो हुआ है हम चावल वगर बांगा सकते हैं और अभी लेतना उस खाने का अनंद तो डिफ्रेंस यह है कि आप यहां पर यहां पर राइस वाली थाली मंगा सकते हो यहां फिर रोटी वाली तो आपसन आपके पास है तो आप लोग भी यहां मीतु थाका लिम आए और बढ़िया नेपाली फूट वगरा ट्राइब करें वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में यहां का अड्रस वगरा लोकेशन सब्मिल जाएगा और एक पार मेरी राय मानों तो यहां पर जरूर आए और थाली वगरा ट्राइब करें जो सबसे बैस्ट है यहां पर अगर मैंसे पॉइंट देना चाहूं टैन मेंसे तो मैंसे नाइन हाफ पॉइंट दोंगा यहां के साब से कर दो कर दो